सब्सक्राइब कीजिए द परफेक्ट क्लासेस चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट video सबसे पहले देखने के लिए।
हेलो स्टूडेंट, 10th क्लास के स्टूडेंट के लिए बहुत बड़ी गुड न्यूज़ है, खुशखबरी है, क्योंकि 2020-21 का जो CBSE का जो syllabus है वो कम हो गया है, कई chapter डिलीट हो गए हैं। अब पास होना बहुत ही आसान हो गया है और स्टूडेंट जो है अपनी बहुत ही अच्छी परसेंटेज ला सकते हैं। दरअसल, अ, 7 जुलाई 2020 में CBSE ने एक सर्कुलर जारी किया गया था और उस सर्कुलर में क्या बात कही गई थी, यानी syllabus के कम होने की उस सर्कुलर के अंदर बात कही गई थी। और वो बात मैं आपको जो है, अ, थोड़ी सी बता देता हूँ कि इस सर्कुलर के अंदर जो है क्या बात थी और क्या बात कही गई थी। इस सर्कुलर में कहा गया था, अ, कि महामारी के कारण हमारी रेगुलर क्लास नहीं लग पाई है और स्कूल भी बंद हैं, ऐसे में syllabus के बोझ को कम किया गया है और यह फैसला CBSE की वर्किंग कमेटी ने लिया। अब कम क्या हुआ है, कौन सा chapter हटाया गया है, इसके बारे में आपको जो है यहाँ पर जो है इसमें एक नीचे लिंक दी है और इसमें आप जो है CBSE की साइट पर जाकर भी देख सकते हैं और यहाँ पर जो है लिंक पे जाकर भी जो है आप देख सकते हैं कि आपके कौन-कौन से chapter जो है हटाए गए हैं और नया revised syllabus जो है वो क्या है। यहाँ पर मैं class 10th के syllabus की बात करूँगा कि class 10th के socialscience यानी SST के syllabus में क्या-क्या कम किया गया है और अब आपको कौन-कौन से chapter नहीं पढ़ने हैं और कौन-कौन से chapter जो हैं आपको पढ़ने हैं। दरअसल, अ, जो 10th क्लास के अंदर 4 किताबें हैं SST की, एक इकोनॉमिक्स, एक हिस्ट्री इतिहास और लोकतांत्रिक राजनीति POLITICAL SCIENCE और भूगोल ज्योग्राफी, ये चारों किताबें हैं। इन चारों किताबों के बारे में मैं डिटेल से बताऊंगा कि कौन-कौन सी चीज़ें हटाई गई हैं और कौन-कौन सी चीज़ें जो हैं आपको पढ़नी है, CBSE के बोर्ड के एग्जाम में कौन-कौन सी चीज़ की आपको अच्छे से तैयारी करनी है। बात करते हैं हम सामाजिक विज्ञान की। जो सामाजिक विज्ञान की जो बुक है, अ, भारत और समकालीन विश्व भाग 2, ये इतिहास की किताब है। इस किताब के अंदर जो इंडेक्स के अंदर हम देखेंगे कि कौन-कौन से chapter जो हैं आपको पढ़ने हैं और कौन-कौन से डिलीट हो गए हैं। सबसे पहले मैं बात करता हूं कि जो chapter जो हैं डिलीट हुए हैं, देखो chapter नंबर, अ, 3, ये जो है chapter 3 और 4, 3 और 4 जो chapter है ये जो है डिलीट हो गया है, ये आपको बोर्ड एग्जाम के लिए इसकी तैयारी नहीं करनी है। लेकिन ये जो chapter है स्कूल के अंदर जो होम एग्जाम होते हैं, पीरियोडिक टेक्स्ट, टेस्ट होते हैं या कोई भी एग्जाम होता है उसमें ये पूछे जा सकते हैं, तो इनको भी जो है पढ़ाया जा सकता है, थोड़ा बहुत जो है इनको भी पढ़ाया जाएगा। लेकिन बोर्ड एग्जाम के लिए ये दोनों chapter, chapter नंबर 3 और chapter नंबर 4 जो हैं ये डिलीट हैं, ये आपको नहीं पढ़ने हैं।
और चैप्टर नंबर फाइव, ये जो चैप्टर नंबर फाइव है ये भी आपका बिल्कुल डिलीट है। तो इस प्रकार जो है इतिहास के अंदर से थ्री फोर फाइव जो है चैप्टर डिलीट हो गए हैं। पांच चैप्टर जो, पांच में से तीन चैप्टर आपके डिलीट हो गए हैं। अब आपको पढ़ने कौन-कौन से हैं, चैप्टर नंबर वन और चैप्टर नंबर टू, ये दोनों चैप्टर की आपको अच्छे से तैयारी करनी है और ये चैप्टर आपको पढ़ने हैं। यानी पाँच में से तीन चैप्टर आपके डिलीट हो गए हैं और दो चैप्टर आपको पढ़ने हैं, वो भी शुरू के। ये तो बात हो गई इतिहास की। अब हम बात करते हैं दूसरी किताब की, जो हमारी किताब है सामाजिक विज्ञान की, समकालीन भारत भाग दो भूगोल की ये हमारी जो है किताब है। इसके इंडेक्स में जाकर हम देखते हैं कि कौन-कौन से चैप्टर डिलीट हुए हैं और कौन-कौन से चैप्टर हमें पढ़ने हैं। तो बात करते हैं हम इसके अंदर जो चैप्टर हैं, सात टोटल चैप्टर हैं और जो delete chapter हुए हैं मैं उनके बारे में मैं आपको बता देता हूं। जो चैप्टर डिलीट हुए हैं, एक तो चैप्टर नंबर टू, ये जो चैप्टर नंबर टू है ये जो है डिलीट है और ये आपको नहीं पढ़ना है। और चैप्टर नंबर थ्री ये भी डिलीट है, ये भी आपको नहीं पढ़ना है। चैप्टर नंबर फाइव ये भी आपका डिलीट है। तो टोटल तीन चैप्टर आपके इसमें से डिलीट हैं, टू, थ्री और फाइव। आपको पढ़ने कौन-कौन से हैं, आपको पढ़ना है लेसन नंबर वन, फोर, सिक्स और सेवन, ये चैप्टर आपको पढ़ने हैं। यानी टोटल जो हमारी जो ये किताब है भूगोल की, इसके अंदर जो है सात लेसन हैं, सात में से तीन चैप्टर डिलीट हैं और आपको जो है चार चैप्टर आपको पढ़ने हैं। जो डिलीट हैं टू, थ्री और फाइव डिलीट हैं और जो पढ़ने हैं वन, फोर, सिक्स और सेवन, ये चैप्टर आपको पढ़ने हैं। चार पढ़ने हैं, तीन डिलीट हैं। चलिए ये बात हो गई आपकी भूगोल की। अब बात करते हैं हम सामाजिक विज्ञान की लोकतांत्रिक राजनीति भाग दो, जो कि राजनीतिक विज्ञान की एक पुस्तक है और इसके अंदर जो विषय सूची है या जो इंडेक्स है, इसके अंदर जो टोटल चैप्टर हैं, टोटल चैप्टर हैं आठ। अब ये आठों चैप्टर नहीं पढ़ने हैं, इसमें से जो डिलीट हुए हैं, सबसे पहले मैं आपको बता दूं जो डिलीट हुए हैं, लेसन नंबर थ्री डिलीट है, नहीं पढ़ना। लेसन नंबर फोर जो है डिलीट है, बोर्ड के एग्जाम के लिए नहीं पढ़ना है। और लेसन नंबर फाइव जो है ये भी डिलीट है, ये भी आपको नहीं पढ़ना है। और लेसन नंबर जो एट है ये चैप्टर भी आपका डिलीट है, ये भी आपको नहीं पढ़ना है। तो इस प्रकार जो POLITICAL SCIENCE की जो किताब है इसके अंदर आठ चैप्टर हैं, आठ में से चार डिलीट हैं और चार चैप्टर आपको पढ़ने हैं। चार पढ़ने हैं, कौन-कौन से? सत्ता की साझेदारी, संघवाद, ये आपको पढ़ना है, और राजनीतिक दल ये भी आपको पढ़ना है, और लोकतंत्र के परिणाम ये भी आपको पढ़ना है। चार चैप्टर डिलीट हैं और चार आपको पढ़ने हैं, टोटल आठ में से तो चार ही पढ़ने हैं, यानी आधा तो इसमें से जो चैप्टर आपके बिल्कुल ख़त्म हो गए हैं, डिलीट हो गए हैं। अब बात करते हैं अगली किताब की जो कि हमारी इकोनॉमिक्स है। इसमें कोई ज़्यादा चेंज नहीं है, इसमें जो पहला है वो का वही रखा गया है, लेकिन इसके अंदर भी जो आपके टोटल चैप्टर हैं पाँच, इसमें से जो आपके चैप्टर जो आपको बोर्ड एग्जाम के लिए तैयारी नहीं करनी है वो है लेसन नंबर फाइव। ये आपका प्रोजेक्ट वर्क के लिए है, आपको बोर्ड एग्जाम के लिए इसकी तैयारी नहीं करनी है। अब पाँच में से आपको सिर्फ जो शुरू के चार लेसन हैं ये चारों लेसन आपको अच्छे से तैयार करने हैं। तो इस प्रकार जो है आपका syllabus जो है काफ़ी कम हो गया है और आप आसानी से तैयारी कर सकते हैं। ये जो मैंने आपको syllabus बताया है, जो जो चैप्टर आपके syllabus में 10th class में आने वाले हैं उनकी जो है मैं video अपने चैनल पर लेकर आऊँगा और अच्छे से आपको उन जो सारे चैप्टर हैं सभी को समझाऊंगा, ताकि आप जो है बोर्ड एग्जाम में अपनी परसेंटेज जो है बहुत ही अच्छी ला सकें। अगर आपको जो है मेरा video जो है ये पसंद आया है तो आप मेरे चैनल को जो है लाइक कीजिए, सब्सक्राइब और मेरे चैनल को जो है सब्सक्राइब कीजिए, मेरी video को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए जो है। धन्यवाद। मेरे चैनल को जो है सब्सक्राइब कीजिए, मेरी video को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। धन्यवाद।